वेलकम बैक दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Class 11th biology का most important one liner question. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग प्रीवियस टेन ईयर के इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन को इंक्लूड किए हुए हैं और ये पार्ट थ्री है। पार्ट वन और पार्ट टू में हम लोग मैक्सिमम क्वेश्चंस को कवर कर चुके हैं, जो कि प्लेलिस्ट में आप लोग को मिल जाएगा। तो देखिए आज का पहला क्वेश्चन आप लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग का काम है इनको बढ़िया तरीका से अपने नोटबुक में नोट डाउन करना है। पहला क्वेश्चन है कि बैक्टीरिया की खोज ल्यूवेनहुक नाम के वैज्ञानिक ने किया था। ठीक है, तो देखिए वन लाइनर क्वेश्चन से बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा और इससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनने का चांस होता है, तो आप लोग ध्यान से समझते चलिए और नोट डाउन भी करते चलिए। तो बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले किन्होंने किया था? ल्यूवेनहुक नाम का वैज्ञानिक। देखिए अगला क्वेश्चन है कि रक्त के शुद्धिकरण का कार्य।
शुद्धिकरण एक्चुअल में अगर फेफड़ा करता है।
शुद्धिकरण कहने का मतलब है कि ब्लड में ऑक्सीजन इनपुट करने का काम जो है शुद्धिकरण करता है, और फिल्ट्रेशन का काम अगर बात किया जाए तो वो था हमारा किडनी करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखा जाए तो जल, शुद्ध जल का पीएच मान सेवन होता है और शुद्ध जल जो होता है वो हमेशा न्यूट्रल होता है। पीएच का फुल फॉर्म पूछेगा तो पीएच का फुल फॉर्म होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। कोई कोई पावर ऑफ हाइड्रोजन भी बोलता है तो वो भी सही है, पावर ऑफ हाइड्रोजन या फिर पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। ठीक है, तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? पोटेंशियल सेवन होता है। ठीक है, और अगर देखा जाए समुद्री जल का पीएच मान होता है एट पॉइंट फोर और दूध का पीएच मान देखा जाए तो सिक्स पॉइंट फोर होता है दूध का पीएच मान। नेक्स्ट देखा जाए क्वेश्चन, तो अगला वन लाइनर क्वेश्चन है कि आँखों के बाहर से पड़ने वाली प्रकाश को आइरिस नियंत्रित करती है। ठीक है, आँखों के बाहर जो प्रकाश पड़ता है उनको कौन कंट्रोल करता है? आइरिस कंट्रोल करता है, जो कि ब्लैक कलर का जो आइस दिखता है ना वही आइरिस है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए कि शरीर के सबसे कठोर तत्व इनेमल है, मतलब जो दांतों का जो ऊपरी आवरण होता है उसको एनामल या एनामिल कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि विषाणु निर्जीव होते हैं, विषाणु कोशिकाओं में द्विगुणन करते हैं। देखिए विषाणु एक्चुअल में निर्जीव होते हैं, लेकिन जब ये होस्ट बॉडी के अंदर इंक्लूड हो जाता है या फिर इंटर करते हैं तब वो सजीव होता है, तब वो अपना कार्य करना स्टार्ट करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और विषाणु वायरस जो होता है वो डीएनए और आरएनए से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि शरीर में क्लोर, आ, कोलेस्ट्रॉल की अधिकता के कारण हृदयाघात होता है। हृदयाघात यानी कि हार्ट अटैक जो होता है वो कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने के कारण होता है। एक्चुअल में क्या होता है कि जो नसें होती है उसमें फैट जमा हो जाता है और फैट जमा हो जाने के कारण ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। देखिए हमारा हृदय हमेशा बिजिएस्ट ऑर्गन है, हमेशा वर्क करते रहता है, ठीक है, और उसको और स्पीड से अगर ब्लड दे दिया जाए तो वो क्या हो जाता है, अपने कार्य को ढंग से नहीं कर पाता है, जल्दी जल्दी उतना भी ज़्यादा जल्दी जल्दी नहीं कर पाता है और वो अटैक में अटैक के कंडीशन में आ जाता है। मतलब हार्ट जो है ना वो अटैक के कंडीशन में आ जाता है, हार्ट अटैक तभी होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि जो वायरस होता है अथवा परजीवी यानी कि प्रोटोजोआ को सजीव एवं निर्जीव के बीच की कड़ी कहते हैं, ठीक है। किसको कहते हैं? वायरस और परजीवी यानी प्रोटोजोआ को सजीव और निर्जीव के कड़ी कहा जाता है, ठीक है। विषाणु को महीन चूर्ण के रूप में शीशी में बंद करके असीमित समय तक रखा जा सकता है। क्लियर है? तो ये इसका पॉइंट है। नेक्स्ट देखिए कि इंसुलिन की कमी से डायबिटीज रोग होता है, ठीक है। यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो डायबिटीज़ होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि हल्का कार्य करने वाले पुरुष को 2000 कैलोरी, 8 घंटे कार्य करने वाले पुरुष को 3000 कैलोरी और कठिन परिश्रम करने वाले पुरुष को 3600 कैलोरी भोजन की आवश्यकता होती है। जो किसान होता है उन, उनके बॉडी से एनर्जी ज़्यादा रिलीज होता है क्योंकि वो ज़्यादा वर्क करता है, तो ऐसे आदमी को 3600 कैलोरी भोजन की आवश्यकता होती है, ठीक है। और जो नॉर्मल वर्क करता है उनको 2000 और जो 8 घंटा कार्य करता है उनको लगभग लगभग 3000 कैलोरी भोजन की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन देखिए कि तंबाकू का मोज़ेक रोग जो है वो वायरस के कारण होता है। तंबाकू में जो मोज़ेक रोग होता है वो विषाणु के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विषाणु के संगठन जो होता है आरएनए अथवा डीएनए तथा प्रोटीन से होता है। मतलब विषाणु जो बनता है आरएनए अथवा डीएनए और प्रोटीन से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि स्वतंत्र विषाणु पोषण, श्वसन, वृद्धि एवं विखंडन नहीं करते, ठीक है। जो स्वतंत्र रूप में जो विषाणु होता है वो कोई पोषण नहीं करता, ना ही श्वसन करता है और ना ही वृद्धि करता है और ना ही सेल की तरह वो विखंडित करता है, विखंडन करता है, सेल डिवीजन जैसा कोई भी कार्य ऐसा नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि जब तक ज्ञात एक कोशिकीय जीवधारियों में जीवाणु यानी बैक्टीरिया सरलतम जीवधारी है, ठीक है ना। मतलब अब तक जो है ना एक कोशिकीय, ठीक है, अब तक एक कोशिकीय जीवधारियों में जो बैक्टीरिया होता है वो सरलतम जीवधारी है। मतलब कि बैक्टीरिया को सरलतम जीवधारी के रूप में माना जाता है। इस पॉइंट का रियल मीनिंग अगर देखा जाए तो। नेक्स्ट देखिए पॉइंट है कि वायरस द्वारा उत्पन्न होने वाले कुछ रोग जैसे जुकाम, ठीक है ना, इन्फ्लुएंजा, खसरा, पोलियो, चेचक, पीलिया, एड्स, ठीक है, रेबीज, मलेरिया, पायरिया, पेचिस, कालाजार, तो ये सब विषाणु के द्वारा उत्पन्न होने वाले रोग हैं। लेकिन जुकाम जो है ना, ये एक्चुअल में एक्सेप्शन, ये विषाणु के जरिए भी होता है और नॉर्मल जो है बैक्टीरिया के कारण भी होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि दूध का फटना, मक्खन से दुर्गंध आना, ये डिब्बा में बंद या खुली सामग्री का सड़ना, अचार या फिर मुरब्बा आदि का खराब होना आदि जीवाणु जनित क्रियाएं होती है। ठीक है, मतलब जीवाणु से ही ये सब कार्य होता है, जैसे कि दूध का फटना, मक्खन का दुर्गंध आना या डिब्बे में जो सामग्री है उसको सड़ना या बदबू आना, ये सब वर्क। नेक्स्ट देखा जाए तो जीव पदार्थों का सड़ना तथा क्षय होना प्रकृति में जीवाणुओं का महत्वपूर्ण कार्य है। ठीक है, मतलब कि प्रकृति में जीवाणुओं का कार्य क्या होता है, किसी भी पदार्थ को सड़ाना या गलाना। क्लियर है। नेक्स्ट देख लेते हैं, कुछ विशेष प्रकार के जीवाणु दहलन दह दहलनी, ठीक है, पौधों की जड़ों में स्थित छोटी छोटी गांठों में पाए जाते हैं। ये जीवाणु वायु से नाइट्रोजन लेकर उसे जल में विलय नाइट्रेट लवणों में परिवर्तित कर देते हैं। ठीक है, मतलब इसका कहने का मतलब ये है कि कुछ विशेष प्रकार का जो जीवाणु है वो हमारे एटमॉस्फेयर के लिए लाभकारी होता है, क्योंकि ये क्या करता है कि मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन प्रोसेस से। ठीक है, ये जो आप लोग को ये पॉइंट्स है, ये पॉइंट्स आप लोग का नाइट्रोजनीकरण के लिए है। ठीक है ना, मतलब नाइट्रोजनीकरण किस प्रोसेस से होता है, आ, मिट्टी में नाइट्रोजन के लेवल किस प्रकार से बढ़ता है, उनके बारे में दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट है कि नींबू नींबू का क्रेकर, सॉरी, अगला पॉइंट क्या है कि नींबू का क्रेकर रोग, आलू का स्केब सेव एवं नाशपाती की अंगमारी, तंबाकू का विल्ट आदि जीवाणु जनित रोग है। तो देखिए जितनी भी है सब का सब जीवाणु जनित रोग है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जीवाणु जनित रोग कौन है या फिर कौन सा इनमें से कौन सा है जो जीवाणु जनित रोग है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि घरों में दूध में उपस्थित शर्करा को कैक्टिन एसिड में बदलकर दही बनाने के लिए भी जीवाणुओं का प्रयोग किया जाता है। तो कुछ जीवाणु ऐसे होते हैं जो हमारे लिए फ्रेंड होते हैं और कुछ जीवाणु ऐसे हैं जो हमारे लिए फोए होते हैं, मतलब कि दुश्मन होते हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में दूध को दही में कन्वर्ट करने में भी जीवाणु का सहायता होता है, ठीक है, जीवाणु मदद करता है। दमा एक संक्रामक रोग है, ठीक है। दमा किस चीज़ से होता है? संक्रमण से। एक्चुअल में दमा का जो रोग होता है वो हमारे फेफड़े के कुपिकाओं में पस भर जाने के कारण ही होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि मनुष्य में होने वाले कुछ विषाणु जनित रोग क्षय, हैजा, डिप्थीरिया, टाइफाइड, न्यूमोनिया या फिर टिटनेस जिसको धनु रोग भी कहते हैं, काली खांसी, सिफिलिस आदि है, ठीक है। तो ये जीवाणु जनित रोग है जितना कि अभी जस्ट जो बोले, और ये मनुष्य में होने वाले जीवाणु जनित रोग हैं। नेक्स्ट देखिए कि कुछ प्रमुख रोग और उससे प्रभावित अंग, ठीक है। मतलब अब हम लोग पढ़ने वाले हैं रोग और ऐसे रोग किस अंग को प्रभावित करता है उनको, ठीक है। तो यहाँ पर आपका है रोग और प्रभावित अंग, जैसे कि मलेरिया, ये तिल्ली को और आरबीसी को प्रॉब्लम करता है। तिल्ली जिसको स्प्लीन कहा जाता है, जो जस्ट पैंक्रिया के आसपास में रहता है। नेक्स्ट है डिप्थीरिया, ये श्वास नली को प्रॉब्लम क्रिएट करता है। जुकाम, ठीक है, ये आपका श्वास मार्ग को प्रॉब्लम क्रिएट करवाता है। उसके बाद अगर देखा जाए तो काली खांसी, ये श्वास नली को, सॉरी श्वसन तंत्र को प्रॉब्लम देता है, काली खांसी, ठीक है ना। नेक्स्ट खसरा, ये श्वास मार्ग को इफेक्ट करता है। क्षय रोग जो है फेफड़ा को इफेक्ट करता है, ठीक है। क्षय रोग किसको इफेक्ट करता है? फेफड़ा को। इन्फ्लुएंजा, ये भी आपका श्वास मार्ग को प्रॉब्लम क्रिएट करवाता है। निमोनिया जो है वह फेफड़ा को दिक्कत करवाता है, ठीक है। निमोनिया जो है वो फेफड़ा को दिक्कत करवाता है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए निमोनिया के बाद कि चेचक त्वचा जो होता है श्वसन श्वसन मार्ग को प्रॉब्लम क्रिएट करवाता है। नेक्स्ट है सिफिलिस, ये आपका श्वसन को, सिफिलिस भी श्वसन को इफेक्ट करता है। पीलिया रोग यकृत यानी कि लीवर को दिक्कत करवाता है, ठीक है ना। ये लीवर जो कि हमारे शरीर का सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन है। पायरिया, ये मसूड़े, दांत में जो मसूड़े होते हैं उनको इफेक्ट करता है। एड्स जो होता है हमारे इम्यून सिस्टम को प्रॉब्लम क्रिएट करवाता है। टाइफाइड भी आंतों में ही होता है, आंत में दिक्कत करवाता है टाइफाइड। रेबीज जो होता है वो केंद्रीय सेंट्रल नर्वस सिस्टम को दिक्कत करता है। रेबीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ख़तरनाक है। पेचिस हमारे आंत को प्रॉब्लम क्रिएट करवाता है। टिटनेस देखा जाए तो तंत्रिका तंत्र, देखिए तंत्रिका तंत्र से रिलेटेड जितने भी रोग हैं ना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि हमारा पूरा बॉडी कंट्रोल तंत्रिका तंत्र पर ही होता है। टिटनेस भी तंत्रिका तंत्र भी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। हैजा आंत में होता है। अगर देखा जाए पोलिया निगल द्वारा, निगल द्वारा होता है, निगल द्वार में, आंत में और रीढ़ रज्जु में होता है, ठीक है। और लास्ट अगर देखा जाए तो हेपेटाइटिस, ये आपका यकृत में होता है हेपेटाइटिस, ठीक है। चलिए इतना सारा रोग और किस ऑर्गेन को इफेक्ट करता है इन सब के बारे में हम लोग डिस्कस किए। अब हम लोग बात करने वाले नेक्स्ट है कि फाइलेरिया रोग जो होता है वो कृमि का संचरण क्यूलेक्स मच्छरों के दंत से होता है, ठीक है ना, दस्त से, दस्त किनके दस्त से होता है तो क्यूलेक्स मच्छरों के दंत से होता है। और इस रोग में पैरों, वृषण कोश और शरीर के अन्य भागों में सूजन हो जाती है और इसे हाथ पाँव भी कहते हैं, हाथी पाँव भी कहते हैं, यानी कि एलिफेंटेसिस भी इनको कहते हैं। नेक्स्ट देख, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि एड्स जो होता है वो एच आई वी नामक वायरस से फैलता है, ठीक है। और एड्स का फुल फॉर्म दिया हुआ है जैसे कि एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, एड्स का फुल फॉर्म है, इंपॉर्टेंट है और प्रत्येक एग्जाम में पूछा जाता है। और एच आई वी का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। यहाँ पर इम्यूनो डेफिशिएंसी का स्पेलिंग लिखा हुआ, सिर्फ यहाँ पे ह्यूमन कर देना है और यहाँ पे वायरस कर देना है, तो एच आई वी का फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। और एड्स का भी याद कर लीजिएगा, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। अगला क्वेश्चन देखिए कि वर्णांधता का, वर्णांधता तथा हीमोफीलिया से मुख्यतः पुरुष प्रभावित होते हैं। वर्ण, वर्णांधता और हीमोफीलिया जो होता है वंशागत रोग है, इसमें पुरुष जो में प्रभावित होता है और वाहक जो होता है, कैरियर जो होता है इस रोग का, वो स्त्रियां होती है। एक्चुअल में स्त्रियों में ये कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होता, सिर्फ वो वाहक होता है। और जो पुरुष होता है, पुरुष में से 50% पुरुष नॉर्मल होता है और 50% पुरुष में ये इफ़ेक्ट दिखता है, जिसमें कुछ जो बेसिक कलर होता है जैसे कि ग्रीन हो गया, रेड हो गया, येलो हो गया, उन लोगों को दिखाई नहीं देता, उसमें कन्फ्यूजन क्रिएट होता है इन सब में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि डेंगू ज्वर मादा मच्छर के काटने से होता है। डेंगू ज्वर, ठीक है, मादा एडिस मच्छर के काटने से डेंगू होता है और मादा एनाफिलिस मॉस्किटो के काटने से मलेरिया होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि चिकनगुनिया दुर्बल बनाने वाली गैर घातक बीमारी है, ठीक है ना, गैर घातक, ये डायरेक्ट हमारी इम्यूनिटी पर इफ़ेक्ट करता है और यह मच्छर के काटने से फैलता है। मनुष्य ही इसके वायरस का मुख्य स्रोत है। चिकनगुनिया का मेन सोर्स मनुष्य ही है, ठीक है ना, और मच्छर इनका कैरियर होता है, ठीक है। मच्छर जो है संक्रमित व्यक्ति को काट कर अन्य व्यक्ति को काटते हैं और इससे यह बीमारी क्या होता है, फैलती है। क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि पटाव सिंड्रोम के रोगी के ऊपर का होंठ जो होता है बीच से फट जाता है, पटाव सिंड्रोम, ठीक है, और तथा तालू में दरार हो जाते हैं। तो ये पटाव सिंड्रोम बहुत सारे ऐसे बेबी को देखे होंगे या फिर लोगों को देखे होंगे कि जो होंठ होता है ना कुछ इस प्रकार से होता है, फटा हुआ रहता है, ठीक है ना, ये कुछ इस प्रकार से होता है, और यहाँ पर जो होता है ना, ये यहाँ पर कटा हुआ रहता है, डायरेक्ट नाक के साथ अटैच्ड होता है, और ये पोर्शन जो होता है वो कटा हुआ रहता है, ठीक है, ये पोर्शन उसका फटा हुआ रहता है। तो ये हो गया आपका पटाव सिंड्रोम, ठीक है। ये पूरा पोर्शन उसका कट रहता है, जो ग्रीन भाग होता है ना, ये ऊपर वाला ग्रीन भाग ये पूरा कट रहता है, नाक के पास कटा हुआ रहता है, ऊपर वाला ओंठ, ग्रीन सिंड्रोम के कारण ऐसा होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीमारियों से बचाव के लिए लगने वाले टीके। तो बीमारियों से बचाव के लिए लगने वाले टीके क्या है? जैसे कि बीमारी बीसीजी, तो बीसीजी से कौन सा टीका लगता है? बीसीजी, देखिए बी से बेसिलस हो गया है ना, और उसके बाद सी से सिंड्रोम होता है। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर है तपेदिक, है ना, ये क्षय या फिर टीबी हो गया, तपेदिक हो गया, क्षय हो गया, टीबी हो गया, रोग से बचाने के लिए ओपीवी का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। ओपीवी ये होता है तपेदिक, क्षय रोग या फिर टीबी रोग, इनसे बचने के लिए ओपीवी टीके का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और फिर यहाँ पर अगर देखा जाए पोलियो के बचाव के लिए डीटी जो टीका लगता है, ठीक है, वो पोलियो से बचाने के लिए किया जाता है। और नेक्स्ट अगर देखा जाए टिटनेस और डिप्थीरिया के बचाव के लिए डीपीटी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, टिटनेस और डिप्थीरिया से बचने के लिए डीपीटी। नेक्स्ट है कि टिटनेस और डिप्थीरिया के बचने के लिए टीटी टीका का भी बचाव किया जाता है, ये लगाया जाता है, ठीक है, टीटी टीका। नेक्स्ट है कि टिटनेस से बचाने के लिए गर्भवती महिलाओं को दिया जाता है अलग तरीका से, ठीक है, जैसे कि टीटी वगैरह, टीटी भी आपका गर्भवती महिलाओं को दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखा जाए अगला पॉइंट है कि प्लाज्मा प्रोटीन का संश्लेषण यकृत में होता है। तो प्लाज्मा जो है प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ पर होता है? यकृत यानी कि लीवर में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट पॉइंट कि भैंस का जो दूध होता है वसा की औसत मात्रा 7.2% की होती है, जबकि गाय के दूध में जो वसा का मात्रा होता है वो 3% से 7% तक का होता है। तो भैंस के दूध में फैट सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि अल्फा केराटिन एक प्रोटीन है जो मानव त्वचा के बाहरी परत में पाया जाता है, ठीक है। अल्फा केराटिन कहाँ पाया जाता है? एक प्रकार का प्रोटीन है जो कि स्किन में पाया जाता है, सबसे ऊपरी परत में, स्किन के सबसे ऊपरी परत में पाया जाता है। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण अस्थि मज्जा यानी कि बोन मेरो में होता है। अब ये अस्थि मज्जा पाए कहाँ पा, कहाँ पे पाया जाता है? तो देखिए हमारी जो बोन्स होता है, बोन के सबसे अंदर जो लिक्विड पार्ट होता है, बोन के मध्य में जो लिक्विड पार्ट होता है उन्हीं को बोन मेरो कहा जाता है। और इन्हीं बोन मेरो से रेड ब्लड कार्पोसल्स और वाइट ब्लड कार्पोसल्स बनता है। विटामिन सी जो है घाव को जल्दी भरने में सहायता होती है, मतलब विटामिन सी घाव को जल्दी भरने में मदद करती है। क्लियर है। अगला पॉइंट देखिए कि पाचन के दौरान स्टार्च को माल्टोज में और एमाइलेज नामक एंजाइम बदलता है, ठीक है ना। तो स्टार्च को माल्टोज में कौन बदलता है? एमाइलेज नामक एंजाइम, ठीक है। और स्टार्च किस चीज़ से बनता है? तो कार्बोहाइड्रेट से स्टार्च बनता है, जो कि हम लोग खाना खाते हैं ना, जैसे कि भात, रोटी, आलू हो गया या फिर स्वीट पोटैटो वगैरह हो गया, इन सबसे कार्बोहाइड्रेट मिलता है। और जो कार्बोहाइड्रेट हमारे सलाइवा के कांटेक्ट में आता है तो स्टार्च में बदल जाता है, और यही स्टार्च जो है वो माल्टोज में कन्वर्ट करता है एमाइलेज नाम का एंजाइम। क्लियर है। जीरोप्थेल्मिया जो है और रतौंधी, ये आपका विटामिन ए की कमी से होता है। और विटामिन ए का साइंटिफिक नेम क्या है? रेटिनॉल। विटामिन ए की कमी से कौन-कौन सा, अ, बीमारी होता है? तो ये दो बीमारी सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। और फिर, अ, निकट दृष्टि दोष हो गया, अ, जरा दृष्टि दोष हो गया, अबिंदुकता हो गया, और फिर मोतियाबिंद हो गया, ठीक है। इन सब, ये सब का सब बीमारी जो है विटामिन ए की कमी से होता है। और विटामिन ए का सोर्स अगर देखा जाए तो जितने भी ऑरेंज कलर का फ्रूट और वेजिटेबल्स है, इन सब में विटामिन ए मिलता है। जैसे कि सबसे ज़्यादा देखा जाए तो गाजर, पपीता, ठीक है ना, तो इन सब फलों में सबसे ज़्यादा विटामिन ए पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के गुणसूत्रों की संख्या 46 यानी कि 23 जोड़ी होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए कि रक्त की शुद्ध अशुद्धियों को किडनी यानी कि वृक्क छानकर अलग करता है। रक्त में जितनी भी नाइट्रोजनियस पदार्थ होता है जो हमारे शरीर के लिए इफेक्टेबल होता है, हानिकारक सॉरी हानिकारक होता है, ये वृक्क जो है उन हानिकारक पदार्थों को छान करके अलग करती है। अगला क्वेश्चन देखिए कि हेपेटाइटिस बी वायरस पीलिया यानी कि जॉन्डिस रोग के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक है। हेपेटाइटिस बी वायरस जो है वो जॉन्डिस के लिए जिम्मेदार होता है। अगला पॉइंट देखते हैं कि इंसुलिन अग्नाशय में बनता है जो रक्त शर्करा को पचाने में सहायता करता है, और जिनका पैंक्रिया डैमेज होता है उसमें इंसुलिन ढंग से नहीं बन पाता है, तभी शरीर में शुगर लेवल बढ़ जाता है और शुगर, शुगर का प्रॉब्लम आ जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि पीलिया लीवर की बीमारी है। पीलिया कहाँ पर होता है? लीवर। लीवर बहुत अधिक मात्रा में पेनिट्रेट करता है, जिसके कारण, जिसके कारण ये बीमारी होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओ ओलर, ठीक है, rehydration solution O R S का प्रयोग दस्त और फिर डिहाइड्रेशन यानी कि निर्जलीकरण होने पर किया जाता है या लिया जाता है, ठीक है ना, ओ आर एस। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है कि मानव भ्रूण का हृदय चौथे सप्ताह से धड़कने लगता है। जो फोर्थ वीक होता है फोर्थ वीक से ही मानव भ्रूण में जो हार्ट जो होता है वो काम करना स्टार्ट कर देता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि इंसुलिन की कमी से मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ नामक बीमारी होती है, इंसुलिन की कमी से। अगला क्वेश्चन देखिए कि उत्परिवर्तन के द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति का सिद्धांत ह्यूगो डी ब्रिज ने दिया था, ह्यूगो डी ब्रिज। अगला क्वेश्चन देखिए कि दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम, दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम रेनिन और लैक्टोज नामक शरीर में आठ वर्ष की आयु में लुप्त हो जाते हैं, ठीक है ना। आठ वर्ष की आयु में क्या होता है, लुप्त हो जाता, लुप्त हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि खुराक में प्रोटीन की अत्यधिक कमी से कैसी कैसी कैसोकोर, ठीक है ना, कैसोकोर का मतलब होता है मरासमस नाम का बीमारी होता है, जिसमें जो बच्चों का पसलियाँ तक दिखना स्टार्ट हो जाता है, इतना ज़्यादा वीक होता है और पूरा हड्डी उन लोग का कमज़ोर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि विटामिन डी को हार्मोन माना जाता है, ठीक है। विटामिन डी जो है एक प्रकार का हार्मोन भी है और विटामिन्स भी है। विटामिन डी के कमी से रिकेटस नाम का बीमारी होता है जो हमारे हड्डियों को कमज़ोर करता है, ठीक है। विटामिन डी के कमी से होने वाले जो बेबी होता है उन लोगों का जो घुटना होता है, जब चलते वक्त दोनों घुटना उन लोगों का टच कर जाता है। विटामिन डी का मेन सोर्स अगर देखा जाए तो सनलाइट है। जब सनलाइट हमारे बॉडी के स्किन पर पड़ता है तो स्किन में मेलानिन नाम का पिगमेंट जो कि सनलाइट को विटामिन डी में कन्वर्ट करवाने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि पशुओं में खुर एवं मुंह पक्का बीमारी वायरस के कारण होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीन जो है गुणसूत्रों में होते हैं, जीन किस में होता है, गुणसूत्रों में होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन कि सोडियम जो है चौबीस वह रेडियो समस्थानिक है जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने के लिए उपयोग किया जाता है। तो खून के थक्के का पता लगाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है, सोडियम 24 का प्रयोग किया जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास।